आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Crime world को सब्सक्राइब करो यार, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया, शहाबुद्दीन की कहानी हम जानेंगे। ओके, रात आठ बजे वो लेक्चर आएगा। तो बेटा हम बात करेंगे आज इल्तुतमिश की। इल्तुतमिश तो सेशन सिक्स है ये, सेशन सिक्स है ये, नहीं सॉरी फाइव है ये। पहला महमूद ऑफ मोहम्मद बिन कासिम था, महमूद ऑफ गजनी दूसरा, महमूद घोसी घाव घोरी तीसरा, कुतुबुद्दीन ऐबक चौथा और इल्तुतमिश पांचवा। तो आपको पता ही है कि मैं पूरी मेडाइवल हिस्ट्री कवर कर रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और सारे शासकों की बायोग्राफी कवर कर रहा हूं। तो ये इल्तुतमिश आपके सामने खड़े हुए हैं, नहीं तस्वीरों में है, पता नहीं ऐसे दिखते थे कि कैसे दिखते थे, लेकिन हम सबको पता किताब अल हिंद मिनहाज ने बहुत अच्छे से लिखा है सारी चीजें भैया, वहां से हमको काफी सोर्सेज मिलते हैं। तो ये स्लेव डायनेस्टी आई होप आपको याद होगा कि सबसे पहले भूल गए कि याद है, ये पूरी की पूरी स्लेव डायनेस्टी है। तो स्लेव डायनेस्टी 1206 से लेकर, यार याद कर लो, ये बार बार मैं बताऊंगा नहीं, फिर से आज आखिरी बता रहा हूं, 1206 से 1290 तक ये एज इट इज आपको याद करना है, ठीक है ना। उसके बाद खिलजीज आए थे 1290 से लेकर 1320 तक। फिर आपके आए थे तुगलक्स, ठीक है, 1320 से 1413 तक। फिर आए थे आपके सईद 1413 से 1453 तक। फिर आए थे आपके लोदीज 1453 से 1526 तक। फिर आए थे आपके मुगल्स 1526 से अठारह तक, और फिर ब्रिटिश अठारह से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। तो एक बार जरा इसको बना लो, लिख लो अच्छे से, ठीक है। यहां तक, ये लोदीज तक, इसको कहते हैं दिल्ली सल्तनत। अब दिल्ली सल्तनत में सबसे बड़ा काम किया इल्तुतमिश ने, जो कि अभी हम आपको बताएंगे। तो इसको एक बार अच्छे से लिख लो पॉज करके, ठीक है, ये आपके सामने स्क्रीनशॉट ले लो, लिख लो, वैसे लिखोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। तो इल्तुतमिश देखो स्लेव डायनेस्टी है। इतिहास में एक इंसान आता है, कंसोलिडेट करता है, दूसरा एक्सपैंड करता है। तो यहां पे इल्तुतमिश ने कंसोलिडेट किया, बलबन ने एक्सपैंड किया। महमूद ऑफ गजनी आया, पहले बिन कासिम आया, हमला किया, भाग गया। डेढ़ सौ साल तो कोई आक्रमण नहीं। गजनी आया, हमला किया, भाग गया। घोरी आया, बैटल ऑफ तराइन जीता और यहां पे उसने रूल स्टैब्लिश किया। अब बहुत ध्यान से समझो, पहले कुछ हम फैक्ट्स की बात करेंगे जो कि डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है और यही पूछा ही जाता है।
इल्तुतमिश 1210 में आया। इल्तुतमिश कौन था? एक स्लेव था, ठीक है। इल्तुतमिश एक गुलाम था, स्लेव डायनेस्टी है ना, मामलूक भी इसको बोलेंगे। तो इल्तुतमिश एक गुलाम था। कब जन्म हुआ हमको नहीं पता और उससे लेना देना भी नहीं है, लेकिन किससे लेना देना है? कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि पहला रूलर था, गवर्नर था, याद रखिएगा, सुल्तान नहीं था कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक, सुल्तान कौन होता है? सुल्तान और बादशाह में क्या फर्क है? सुल्तान किसी के अंडर होता है, एक पर्टिकुलर एरिया का वो कमांडर होगा, लेकिन पूरे एरिया का नहीं। बादशाह आजाद होता है, बिल्कुल ठीक है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो 1206 से 1210 था, फर्जी मर गया, ये पोलो खेल रहा था, गिर गया, मर गया। कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या क्या किया? कुतुबुद्दीन ऐबक ने सबसे पहले तो मैरिटल अलायंस बनाया। देखो जब भी तुम गद्दी लोगे 50 लोग तुमको गरियाएंगे और 50 लोग तुमको नीचे गिराएंगे। पॉलिटिक्स, राजनीति बड़ी डेंजरस होती है। तो जब कुतुबुद्दीन ऐबक ने गद्दी ली थी, याद है ना, मैंने क्या पिछली बार बताया था कि कबाचा और यालदोज ने विद्रोह कर दिया था, लेकिन दोनों के साथ ही मैरिटल अलायंस कर लिए थे। इल्तुतमिश एक ऐसा इंसान था जिसको हर कोई पसंद करता था। महमूद गोरी तो जान छिड़कता था और कुतुबुद्दीन ऐबक, अरे यार लड़का है तो यही है, ले जाओ मेरी बेटी, मेरी बेटी के लिए एक ही तो सलमान खान है यहाँ पे, वो है हमारा इल्तुतमिश। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी बेटी की शादी इल्तुतमिश से करवाई थी और इल्तुतमिश जो था वो कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद था। तो अब जाहिर सी बात है कुतुबुद्दीन ऐबक का के बाद कौन जो है वो गद्दी संभालेगा, वो था इल्तुतमिश 1211 में। लेकिन ये इतना आसान नहीं था। जैसे ही जैसे ही कुतुबुद्दीन ऐबक मरा, खबर फैल गई, मर गया कुतुबुद्दीन ऐबक। चंदेल्स जो थे, चांदेल्स ने बोला कालिंजर ले लो, चाहमांस ने बोला जोधपुर ले लो, ठीक है। बाकी ये आपका बुंदेलखंड वाला एरिया हो गया, सेंट्रल इंडिया हो गया, बिहार बंगाल सब आजाद हो गए, बदायूं बदायूं सब, कन्नौज सबने आजादी ले ली। क्या तो कुतुबुद्दीन ऐबक तो गए, महमूद गोरी तो बड़ा ढोल नगाड़ा पीट के आए थे, हट हटाओ, कोई इस्लाम के रूल अंडर नहीं रहेंगे, हम आजाद। उनको लगा कि एक बार कुतुबुद्दीन ऐबक गया, अब किसी की औकात है नहीं, आपस में ही मर, मर रहे हैं, लड़ मर के मर जाएंगे और हम अपनी आजादी जो है वो वापस एस्टैब्लिश हमने कर ली, ठीक है। लेकिन इल्तुतमिश सबसे पहले उसको पता था कि उसको कंसोलिडेट करना है, इन सबको सप्रेस करना है। तो वो क्या करता था, वो सबसे पहले तो वो एक संदेश भेजता था कि हमारे अंडर हो जाओ, नहीं अगर होता था तो पूरी सेना भेज देता था। तो धीमे धीमे करके इसने सारे के सारे एरिया को अपने कब्जे में लिया। पंद्रह सौ बारह, बारह सौ पंद्रह में बैटल ऑफ तराइन लड़ी गई। यालदौज और तब कबाचा, ये जो कुतुबुद्दीन ऐबक के समय थे, कुतुबुद्दीन ऐबक मरे तो दोनों ने बोला कि चलो भैया अब कुतुबुद्दीन ऐबक के समय तो हमको गद्दी मिली नहीं, लेकिन अब हमको गद्दी मिलेगी। तो यालदौज जो है वो आ गया यहां पे लड़ने और बोला, और यालदौज ने बोला कि अब से हम राजा हैं, इल्तुतमिश हमारे अंडर काम करेगा, जैसे कुतुबुद्दीन ऐबक मरा, उसकी औकात है कुछ, वो हमारे अंडर, हम उसके अंडर नहीं है, हम हैं यहाँ के जयकांत शिकरे।
तो यहाँ पे पंद्रह, बारह सौ पंद्रह में तराइन में फिर युद्ध हुआ, यालदौस को मार दिया जान से। तो यालदौस का खेल खत्म। कबाचा, कबाचा लाहौर तक आ गया था, मुल्तान से लाहौर तक, लेकिन इल्तुतमिश ने बोला निकलो, पहली फुर्सत में निकलो, दोबारा दिखना नहीं यहाँ पे, ये पीछे सेना देख रहे हो, सब हमला कर देंगे, निकल। तो पीछे चला गया। एक और चीज, इल्तुतमिश के समय कैपिटल लाहौर थी कुतुबुद्दीन ऐबक के समय, और इल्तुतमिश ने लाहौर से दिल्ली कैपिटल को शिफ्ट किया था, और यहां से ही दिल्ली सल्तनत का असली शासन, असली दिल्ली सल्तनत इल्तुतमिश के समय से आई। यानी कि देखो वैसे तो स्लेव डायनेस्टी 1206 से है, लेकिन दिल्ली सल्तनत, दिल्ली से पूरी सल्ता-, सल्तनत का चलना ये 1211 से हुआ। आप समझ रहे हो। दूसरा point, Iltutmish was the first ruler to have the sultan title. पहला सुल्तान अगर पूछा जाए भारत का कौन था तो वो था इल्तुतमिश। कुतुबुद्दीन ऐबक नहीं, महमूद गोरी नहीं, कोई नहीं, Iltutmish was the first sultan. Iltutmish को पता था कि मेरी अथॉरिटी को बार-बार चैलेंज किया जाएगा, तो उसने खलीफाओं को लिखा जो कि इस्लामिक में पूरा सब कुछ देखते थे, इस्लामिक हेड होते थे। उन्होंने इस यहाँ पे बगदाद में बोला कि ऑटोमन्स को कि आप एक काम करो कि हमको सुल्तान का टाइटल दे दो। आपको पहले जैसे एप्लीकेशन लिखनी पड़ती, आपको एप्लीकेशन लिखनी पड़ती थी। बगदाद ने बोला हाँ काफी टाइम से रूल चल रहा है, लड़का बढ़िया है। तो 1229 में पूरी डेलीगेशन भेजी, खूब बड़ी सेरेमनी होती थी, और इल्तुतमिश को सुल्तान का टाइटल मिला, है ना। तो मस्त सलमान खान स्टाइल में इल्तुतमिश घूमने लगे, ये चीज है। तो Iltutmish was the first sultan, पहला सुल्तान था इल्तुतमिश, ये बहुत ध्यान से अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। अब उसके बाद एक एक करके इसने सारे विद्रोह को सप्रेस किया। बयाना को इसने हराया, ग्वालियर को हराया, राजपूतों को हराया, सबको इसने क्या किया, हराया इन द सेंस कि इसने सबको सप्रेस किया और बोला कि हम ही हम हैं तो क्या हम हैं, तुम ही तुम हो तो क्या तुम हो, तो हमारा रूल जो है वो चलेगा। इसी के समय मंगोल्स का अटैक हुआ, यह भी इंपॉर्टेंट है। 1205 में एक बहुत खतरनाक चीज होती है, एक लड़का था तिमुजिन करके, ठीक है, उसके पिताजी जो हैं वो कौन थे, एक ट्राइब के लीडर थे, लेकिन एक दिन उसके पिताजी मर जाते हैं। तो तिमुजिन क्या होता है कि बड़ा परेशान, अब ट्राइब्स में अगर कोई लीडर मर गया तो उस, उसकी फैमिली को पीछे छोड़ देते थे कि तुम निकलो। तो तिमुजिन का एक भाई, माँ बहुत परेशान, दर दर भटक रहे, भीख मांगने को मजबूर। लेकिन फिर तिमुजिन ने बोला कि मैं अपने पिता की मौत का बदला लूंगा। तो उसने एक बगल वाली ट्राइब को कांटेक्ट किया, उनकी बेटी से विवाह किया और धीमे धीमे वो सारे एरिया को जीतने लगा। और एक दिन उसने सारे एरिया को जीत लिया। और 1205 में उसने अपना नाम रख के चंगेज खान रखा। उसने खान का टाइटल लिया और उसने अपना आगे चंगेज लगा लिया। तो Genghis Khan, Temujin was basically Genghis Khan, जिसने पूरे मंगोल की ट्राइब्स को एक कर दिया। खान मतलब लीडर ऑफ द लीडर्स, ठीक है। अब उसके बाद इसने एक्सपेंशन शुरू किया, ये यूरोप तक चला गया था। मंगोल्स बड़े खतरनाक थे, बहुत खतरनाक। मंगोल्स ने इतिहास भयानक है, लेकिन तिमुजिन जो चंगेज खान था उसके अंदर का जो पूरा का पूरा हिसाब किताब तो बहुत बढ़िया था, हाईली सेक्युलर बंदा था ये। तो अब क्या हुआ कि भाई चंगेज खान जहां पर, चंगेज खान पहले अपने डिप्लोमेट्स को भेजता था कि जाओ उनसे बात करो, अगर मान गए तो ठीक है, तो बोलता था कि हमारे अंडर काम करो, मान गए तो ठीक है, वरना निस्तना नाबूद कर देता था, ठीक है। तो 1205 के बाद इसने एक एक करके एशिया पे, जैसे चाइना पे, नॉर्दर्न चाइना यानी कि मंचूरियन रीजन को खत्म कर दिया। उस समय चाइना बड़ा प्रॉस्पेरस था, मतलब उठा दी, खत्म, हर घर जल रहा है, हर औरत जल रही है, और सब लूट के ले गया। और यहां पे भी रहा। तो पूरे समझ लीजिए मंगोल एम्पायर पूरे यूरोप तक फैला था, नोमैडिक एम्पायर था, उसके बाद कभी हम और करेंगे। तो अब 1224 के दौरान, ठीक है, ख्वारिज्मियन एम्पायर, जो पर्शियन एम्पायर जिसको आप बोल सकते हैं, शाह जलालुद्दीन, ये इनके यहां के राजा थे, ठीक है। तो भैया अब चंगेज खान ने इनको अपने मैसेंजर भेजा और इनको बोला कि आप सरेंडर कर दो या हमारे साथ काम करो। तो खूब हंसी, हा, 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 खूब कोर्ट में हंसी हुई है, <laughs> ऐसे खूब हंसे, ठीक है। हाँ वीर को लो अभी ये निकाली तलवार और उसके बाद सट से गला काट दिया उस मैसेंजर का। और मैसेंजर को गला काट के बहुत अच्छे से गिफ्ट में पैक वैक करके बोला कि जाओ वापस ले जाओ, और चंगेज खान को बोल देना ये मेरा जवाब है। <laughs> खूब हंस रहे। तो चंगेज खान ने जब खोला तो उसने देखा मैसेंजर का गला कटा है। चंगेज खान ने बोला अच्छा रुको जरा, रुको जरा, सब्र करो। तो चंगेज खान ने बोला चलो आओ बेटा, निकालो अपने धनुष बाण। जलालुद्दीन की जिंदगी का सबसे खतरनाक मोमेंट और एक ऐसा मोमेंट जिसको सात जन्मों तक याद रहेगा। जलालुद्दीन छोड़िए, वहां पे जो इंसान था उसको मारा, उनके पड़ोसी को मारा, उनके पड़ोसी के कुत्तों को मारा, उनके लोगों को मारा। चंगेज खान ने ख्वारिज्मियन एम्पायर पे ऐसा कहर बरसाया कि आने वाली पुश्ते सो जा सो जा बेटा वरना चंगेज खान आ जाएगा। खत्म कर दिया पूरा का पूरा। वहां का जो राजा था जलालुद्दीन, जिसने सर काट के भेजा था, वो भागा वहां से कि भाई मार देगा ये, मार दे गोली केहू ना बोली। तो निकला वहां से, वो बहुत तेज भागा, इतनी जोर भागा कि भाई हटाओ भागो यहां से। पीछे चंगेज खान चेस करने लगे, बस फट।
और उसके बाद सामने थी सिंधु नदी, ठीक है, वो यहाँ पे भारत पहुँच गया, पाकिस्तान साइड, सिंधु नदी, और पीछे ये चंगेज खान आ रहा था और वो उफान पे थी नदी, और उसने जंप मार दी जलालुद्दीन, जलालुद्दीन ने कि भाई इससे बच जाएँगे। अब जंप मार के वो भारत में एंटर कर गया, मतलब उस समय पाकिस्तान भी एक ही यही एंटर कर गया, और वहाँ पे कबाचा रूल कर रहा था। <laughs> तो अब उसने इल्तुतमिश के पास आया कि अरे भैया चंगेज खान दौड़ा लिया हमको, हमारी मदद करो प्लीज। तो इल्तुतमिश ने बोला अच्छा ठीक है। तो Iltutmish was a very smart man, तो ही थॉट कि एट फर्स्ट ही थॉट कि यार चलो let's help him, but at the same time उन्होंने कहा कि नो, अरे ओ no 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 no, तुम्हारे, तुम्हारे, तुम मेरे पीछे <laughs> और चंगेज खान तुम्हारे पीछे, टू मच फन, तो इतनी मुझे किक नहीं चाहिए। तो ऐसा है कि आप निकल जाओ, हम आपकी कोई मदद नहीं करेंगे, क्योंकि अगर चंगेज खान यहाँ पे आ गया तो हमारी बैंड बच जाएगी। वैसे भी बड़ी मुश्किल से अपनी सत्ता सत्ता संभाली है यार, वैसे ही परेशान हूँ मैं, पिछले चौ-, चौदह साल हो गए, एक बार मुझे चैन की सांस, अभी हर एक विद्रोह को हटाता हूँ तो दूसरा खड़ा हो जाता। अब तुम भैया कौन झेलेगा अभी चंगेज खान को, भैया हम जाओ यहाँ से, भाग भाग भगा दिया चंगेज। तो वो, फिर वो कबाचा के पास गए, तो कबाचा ने उनको, कबाचा को हरा दिया उसने, ठीक है, मार दिया, और उसके बाद फिर वहाँ पे कुछ टाइम तक रूल किया, लेकिन फिर वो मर गया। तो इसीलिए इल्तुतमिश, जब चंगेज खान को पता चला कि चलो बढ़िया इल्तुतमिश ने शरण नहीं दिए, तो चंगेज खान अपनी, अ, मतलब बातों का बहुत पक्का था, ठीक है। ये उसके आप अगर देखो ना, भले ही वो बहुत सैवेज था एम्पायर, जहाँ जहाँ भी उसने गया तबाही लेके आया है, लेकिन उसके अंदर का जो एरिया था वो पता है मंगोल एम्पायर इतना बड़ा क्यों हो गया, क्योंकि वहाँ पे मेरिटोक्रेसी थी। चंगेज खान बहुत जबरदस्त रूलर था भाई, वो ये नहीं देखता था कौन कौन जात है, कौन कौन सी ट्राइब है, वो बोलता था तुम्हारे पास काबिलियत है आ गया हो तुम, तुम आ गया हो, तुम आओ, ठीक है, जिसके पास काबिलियत है वो आ गया है, दैट्स इट, हम उसको सबसे आगे रखेंगे और वॉर में सबसे ज्यादा तुम ही पे ही हम डिपेंड रहेंगे, आओ। ये था उसका हाईली सेक्युलर, सारे धर्मों की इज्जत होती थी, चंगेज खान सब धर्मों की इज्जत करता था। चंगेज खान अगर मान लो कि उसने, जैसे पुलिस क्या करती है, आप पुलिस पे गए, मान लो आप नहीं, मान लो कि जैसे कोई ज-, अ, किसी ने कत्ल किया है, अब वो गया, पुलिस पहले प्यार से पूछे कि जुर्म कबूल करो, नहीं कबूल करो तो मारेगी डंडा, बाद में कबूल करोगे, इससे पहले, इससे जब पहले कबूल कर लेते। तो यही चंगेज खान का हिसाब किताब था कि पहले वो भेजता था कि भाई देखो मैसेंजर आया है, चुपचाप हमारे साथ आ जाओ, नहीं आओगे तो फिर हम आ रहे हैं, तुम नहीं आओगे तो हम आ रहे हैं, ये हिसाब किताब रहता था। अब बड़े एफिशिएंट फाइटर थे ये, और अपनी जबान का बहुत पक्का था, एक बार जो वचन दे दिया उसके बाद फिर वो ऑनर करता था उसे। तो इल्तुतमिश फिर वो आए ही नहीं यहाँ पे। एक्चुअल में मंगोल्स को हराया अलाउद्दीन खिलजी ने, इसकी बात हम करेंगे बाद में। मेन मंगोल्स को अलाउद्दीन खिलजी ने बहुत मारा, बहुत मारा, ठीक है, ये चीज है। तो चंगेज खान तो खैर तब तक मर गया था 1230 आते आते।
तो इसीलिए इल्तुतमिश या हमला ही नहीं किया चंगेज खान ने, ये हिसाब किताब। तो इल्तुतमिश अपने पूरे जीवन में कभी सही से रह नहीं पाए। एक विद्रोह खत्म करता तो दूसरा आ जाता, दूसरा विद्रोह खत्म करता तो तीसरा आ जाता। लेकिन इल्तुतमिश ने भारत में बहुत चेंजेस कर दिए। अभी तक महमूद घोरी जो है वो राजपूतों के कॉइन्स ही, बुल्स कॉइन्स जो है वो चला रहा था, ठीक है, हिंदू शाही कॉइन्स चल रहे थे। लेकिन अभी कॉइन में तो एडमिनिस्ट्रेशन में जो चीजें आपको याद, याद रखिएगा, UPSC में किसी भी एग्जाम में खाली कहानी नहीं पूछी जाती है, कहानी बस आपको समझाने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन पूछा जाता है। तो इल्तुतमिश ने सबसे पहले तंका और जित्तल, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जित्तल कॉपर कॉइन, तंका सिल्वर कॉइन, तो ये दो कॉइन्स इसने इशू किए, बहुत इंपॉर्टेंट। इसने बोला भाई देखो करेंसी एक बार तुम इशू करने लगते हो इसका मतलब तुम्हारी अथॉरिटी है। इल्तुतमिश को पता चला कि जब तक हम पैसा नहीं देंगे लोगों को तब तक वो हमको मानेंगे नहीं। तो एक इधर निकालो तंका, एक निकालो जित्तल। तो तंका जित्तल किसने इशू किया था? इल्तुतमिश ने, पहला पॉइंट। दूसरा, उसको पता था बहुत बड़ा एम्पायर है, मुश्किल होगा इतने बड़े एम्पायर को, दिल्ली सल्तनत को इतना अपने कब्जे में करना या कंट्रोल करना। तो उसने क्या बनाया? तुर्काने चहलगंज। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। ये क्या था? ये ग्रुप ऑफ 40 नोबल्स था। जैसे उस समय जो सुल्तान था वो प्राइम मिनिस्टर है ना, नोबेल्स ब्यूरोक्रेट्स होते थे, ये ब्यूरोक्रेट्स थे, ठीक है, आज के आईएएस ऑफिसर। तो 40 ब्यूरोक्रेट्स होते थे जो कि अलग-अलग डिपार्टमेंट को देखते थे। बलबन जो आएगा ना अभी, वो ब्यूरोक्रेट ही था, एक नोबेल था और सबसे निचला नोबेल था। इसमें रैंकिंग दी जाती थी 1 2 3 4। ये सबसे बड़ी गलती थी, सबसे बड़ी गलती किसकी थी? इल्तुतमिश की, क्योंकि अब यही किंग मेकर बन जाएँगे, यही राजा को बनवाएँगे, यही राजा को बनाएँगे। इल्तुतमिश की बेटी, इल्तुतमिश के 4 बेटे थे। अरे हाँ, एक और चीज मैं भूल गया, बेटों से याद आया, कुतुबुद्दीन ऐबक जब मरा तो इसका बेटा आरम शाह था। भाई देखो, गद्दी किसको मिलती है? गद्दी बेटे को मिलती है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक का बेटा आरम शाह था, याद रखिएगा, तुरंत इल्तुतमिश नहीं आया था, कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद आरम शाह आया था कुछ 6 महीने के लिए, लेकिन आरम शाह को सब कोई पसंद नहीं करता था और आरम शाह को मार दिया था इल्तुतमिश ने। तो इसके बाद जो है वो इल्तुतमिश आया था, ठीक है, ये चीज है। तो ग्रुप ऑफ 40 नोबल्स इसने बनाए, लेकिन बड़ी बात ये थी ना कि ये जो नोबल्स थे ये बाद में किंग मेकर बने। मैंने क्या बताया अभी, इल्तुतमिश के 4 बेटे थे, कोई भी पहला मरी गया सबसे बड़ा, बाकी 3 बेटे सक्षम ही नहीं। बल्कि इसकी जो बेटी थी रजिया सुल्तान, आपने नाम सुना होगा, कमाल थी ये, कमाल धमाल माला माल, मतलब इसको बचपन से ही इल्तुतमिश सबसे ज्यादा पसंद करता था। लेकिन उस समय इस्लाम में आप कैसे किसी औरत को सत्ता दे सकते हो? लेकिन रजिया ने, देखिए लेडी थी लेकिन इसने सुल्तान का टाइटल लिया। रजिया ने बोला भाड़ में जा सबके साथ भाग, और यही बन गई और इसने बैंड बजा दी। इसकी बात हम करेंगे अगले, अ, लेक्चर में, रजिया सुल्तान की, ठीक है ना। तो ये ग्रुप ऑफ 40 नोबल तुर्कान चहलगंज, एक तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसने नोबेल्स बना लिए और यही बाद में किंग मेकर बन जाएँगे। अगला क्या था?
ये हो गया। चलो मैं इसको यहां पे मिटा देता हूं। सबसे इंपॉर्टेंट, ये तीनों चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे आप बोल रहे होंगे सर आप हर एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट बोल देते हो, ये मैं इसको मिटाई देता हूं, ये आप लिख लिए ना, इसको लिखते चलो। तीसरा था इक्ता सिस्टम। चार तरीके के इक्ता होते थे, ठीक है। एक मिलिट्री, एक चैरिटेबल पर्पस के लिए, एक सैलरी पर्पस के लिए। देखिए इक्ता, पहले तो आप ये समझ लीजिए इक्ता होता क्या था, समझ रहे हो? आ, इक्ता, देखिए इक्ता की अगर बात करते हैं तो बेसिकली ये बहुत बड़ा लैंड होता था, बहुत जमीन होती थी, बहुत बड़ी। अब उनको छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता था, समझ रहे हो, छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता था। अब उन जो है छोटे छोटे पार्ट्स में जैसे डिवाइड कर दिया, अब वो बांट दिए गए, समझ रहे हो। ये फ्यूडलिज्म था एक तरीके से कि एक बहुत बड़ा लैंड है, जमीन है, छोटे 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 पार्ट में बांट दिए, ठीक है। किसको दिए? सबसे पहले दिए मिलिट्री को। इनको दो तरीके के इक्ता होते थे, एक बड़ी जमीन, एक बहुत बड़ी, एक छोटी जमीन, एक बहुत बड़ी जमीन। तो छोटी जमीन जैसे मिलिट्री को दे दिए, एडमिनिस्ट्रेटर नोबेल्स को दे दिए। अब यही क्या करते थे, यही इनको जमीन मिल गई, इसी जमीन पे कब्जा करके बैठ जाते थे और अपनी आर्मी बना लेते थे। ये चीज है। दूसरा जो होता था वो रेवेन्यू पर्पस के लिए होता था कि ये हमने छोटे छोटे लैंड्स आपको दे दिया, रेवेन्यू पर्पस के लिए बड़ा लैंड दिया जाता था, तो यहां से पैसा आता था, और इससे जो लैंड आता वो, वो था खराज, समझ रहे हो, टैक्स जो आता था इससे, तो ये रेवेन्यू से मिलता था और रेवेन्यू के लिए दे देता था कि लो भैया इससे पैसा हमको दे देना, ठीक है। और ये इसमें तुम खेती करो, जो भी इससे प्रोड्यूस आए वो हमको दो आधा, और आधा तुम रखो, आधा नहीं बेसिकली होता था। फिर होता था चैरिटेबल पर्पस के लिए, तीसरा इक्ता होता था। चैरिटेबल पर्पस के लिए भी छोटे इक्ता ही होते थे, ठीक है, छोटे लैंड्स होते थे कि भाई मस्जिद बना लिया, कुछ बना लिया। और अल्टीमेटली यहाँ पे सैलरी बेसिस पे भी होता था कि कुछ इक्ता जो है वो हम आपको दे रहे हैं और इसमें आपको प्रॉपर सैलरी मिलेगी। लेकिन याद रखिएगा ये हेरिडिटी नहीं था, मतलब ऐसा नहीं है कि अगर किसी के पास जमीन है, किसी के पास इक्ता है तो उसका बेटा ही इक्ता होगा, नहीं, इनको इक्तेदार बोला जाता था, समझ रहे हो, इक्तेदार, ठीक है, जो ये रखते थे। तो इक्तेदारी सिस्टम, इजरदारी सिस्टम, तो ये हिसाब किताब रहता था। तो ये हेरिडिटी अभी फिरोज शाह तुगलक के समय होगा, अभी ये हेरिडिटी नहीं है। तो ये इक्तादारी सिस्टम सबसे इंपॉर्टेंट रहा है। अब उसके बाद 1235 में बदायूं आखिरी था जहां पे इल्तुतमिश ने कैंपेन की, और उसके बाद फिर ये बीमार पड़ गया, और 1236 में 1236 में इसकी हो गई मौत।
मर गया ये। अब इसके बाद रजिया सुल्तान आएँगी, लेकिन कैसे आई हम देखेंगे, ठीक है। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ। और हमारे प्रहार बैच को जरूर ज्वाइन करना यार, ठीक है। जो हमने आईएएस का नया बैच निकाला है, UPSC का बैच निकाला है, आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी इससे। प्रहार बैच जो हमारा है, तो एडमिशन ओपन है, प्रहार कूपन कोड यूज करो, मजा आ जाएगी। Thank you so much.